हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सुषमा और Sushma ji ke Vyanjan में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ chana bhaji की recipe. उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स कि आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। तो इस भाजी को मैंने यहाँ पे इस पाउजी से कट किया है। आप लोग इसे क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो बारीक बारीक इससे अच्छी तरह से कट होती है नाइफ़ की अपेक्षा। और इसी के साथ मैंने यहाँ पे लिया है तुअर दाना। तुअर दाना आपको पता ही होगा, अरहर की जो हरी फली होती है उसके दाने मैंने निकाल लिया है। आप इसकी जगह पे मटर भी डाल सकते हैं, लेकिन अभी जो है विलेज में यही सब्जियाँ आती हैं, बहुत मज़ा आता है खाने में। अगर आपको अरहर की सब्ज़ी की recipe देखना है तो मेरे चैनल पे देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। और chana bhaji मैंने यहाँ पे जो लिया है ना, हाफ के जी लिया है। इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे यहाँ पे अरहर के दाने, जिसे तुअर दाना भी बोलते हैं, हरी फलियाँ जो होती है ना, उसके बीज मैंने निकाल लिया है। अगर आपको इसकी सब्ज़ी की recipe देखना है अरहर की तो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। और तेल मैंने यहाँ पे जो डाला है, आपको ऐसा लग रहा होगा ज़्यादा है, लेकिन ज़्यादा नहीं होगा, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है ज़्यादा डालेंगे तो। वन टीस्पून जीरा ऐड कर दिया है और एक बड़ा प्याज लिया था जिसको मैंने बारीक कट कर लिया है। तो चलिए यहाँ पे मैंने प्याज को डाल दिया है और इसमें बारीक कटी हुई लहसुन डाल देंगे। कम से कम मैंने यहाँ पे पंद्रह से बीस कली लहसुन की लिया है। chana bhaji में लहसुन की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखेंगे तो टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। अगर आप इसमें लहसुन की पत्तियाँ डालना चाहते हैं जो गार्लिक लीव्स आती हैं, उसको भी बारीक कटी हुई डालेंगे तो उसका भी टेस्ट जो है इसमें बहुत ही बढ़िया सा उभर के आता है। क्योंकि विलेज में जब ये सब्ज़ी बनाई जाती है chana bhaji तो इसमें लहसुन के पत्ते का यूज़ किया जाता है, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। और हरी मिर्च इसमें ऐड कर देंगे, कम से कम मैंने आठ से दस लिया है। तो जैसे कोई भी भाजी अगर आप लोग बना रहे हैं तो उसमें अगर आप हरी मिर्च से ही बनाएंगे ना तो बहुत टेस्टी लगती है। आपने नहीं ट्राई किया है तो ट्राई करके देख लीजिए। आधा छोटी चम्मच से ज़्यादा मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर डाला है। और इसी के साथ इसमें रेड चिली पाउडर की क्वांटिटी मैं यहाँ पे one and half teaspoon add करूँगी, क्योंकि मैंने यहाँ पे ग्रीन चिली की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा लिया है। और chana bhaji जो है ना थोड़ी चटपटी रहती तभी मज़ा आता है। नमक डाल दें इसमें वन एंड हाफ टी स्पून के करीब नमक ऐड कर देंगे। नमक की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो बस इसमें कोई मसाले ऐड तो करना नहीं है, इस भाजी में सिंपल ही रहती है, लेकिन एक बनाने का तरीका होता है। तो इस तरह से आप ट्राई कीजिए। और टमाटर जो मैंने यहाँ पे लिया है, चार बड़े साइज़ के टमाटर लिया था। अभी जो टमाटर आ रहे हैं ज़्यादा खट्टे नहीं हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे चार बड़े बड़े डाला है। बहुत बढ़िया टेस्ट आता है chana bhaji में। अगर आप टमाटर की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखेंगे तो बहुत टेस्टी लगती है। हल्की सी इसमें खट्टापन रहना चाहिए भाजी में, हल्का सा, खूब ज़्यादा तो नहीं।
तो इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। और ये तुअर दाना जो मैंने हल्का सा बॉईल कर लिया था, इसको भी डाल देंगे। तुअर दाना डालने से chana bhaji का टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। कोई भी दाने डाल दीजिए, जैसे मटर के भी आप डाल सकते हैं या आलू डालना पसंद करते हैं तो आप इसमें आलू भी बारीक कटे हुए डाल सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैंने chana bhaji को डाल दिया है और इसको हम पकने देंगे बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे रखते हुए। तो इसमें क्योंकि पानी डालना नहीं है हमें, बिल्कुल ऐसी लो टू मीडियम फ्लेम पे रखते हुए पकने देंगे। इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल जो है ये भी थोड़ा ज़्यादा ही रखा था। और टमाटर जो है उससे मॉइस्चर बना रहेगा और जो भाजी है कटने के बाद में हमने इसे धुला था, इसमें भी पानी छूटेगा। तो इसलिए मैं यहाँ पे पानी ऐड नहीं करूँगी अभी, फ़िलहाल इसे ऐसे ही पकने देंगे। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी भाजी नहीं पकी है तो उसमें आधा गिलास के करीब पानी भी ऐड कर सकते हैं। तो आपने देखा चम्मच चलाते हुए कितनी पक गई है, इसको मैंने ढक दिया। कम से कम इसे पंद्रह से बीस मिनट पकने देंगे। बीच में आप एक से दो बार चम्मच इसमें ज़रूर चलाइएगा। तो चलिए एक बार चेक कर लेते हैं। अभी भाजी जो है हल्की सी और हम इसे पकने देंगे, जितनी अच्छी पकेगी उतनी ही अच्छी टेस्टी लगेगी। तो ये देख सकते हैं बहुत कम हो गई है और इसको फिर से मैं ढककर करीब पाँच से सात मिनट और पकने दूँगी। उसके बाद में हम चेक करते हैं। तो लीजिए यहाँ पे हमारी chana bhaji बनकर तैयार हो चुकी है। अब इसमें डालेंगे ढेर सारा हरा धनिया, जो कि देसी वाली जो धनिया होती है ना, वो पत्ती डालिएगा। सच मानिए बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू रहती है उसमें और टेस्टी लगती है। तो इस भाजी को आप जो चावल के आटे की रोटी होती है उसके साथ में खाइए या मक्के की रोटी के साथ में खाइए, एंजॉय कीजिए। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स कि आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट रेसिपी के साथ।